एहो बाबा नीव करोरी, मेरे बाबा नीव करोरी, आया हूँ अब शरण में तोरी, मेरे बाबा नीव करोरी एक बार की बात है, बाबा नीव करोरी महराज से मिलने उनके भक्त जन का परिवार आया था, लेकिन जैसे ही परिवार लोटने को तयार हुआ, बाबा जी ने कुछ पलो के लिए उन्हें रोग दिया, उस समय भारी आधी तूफान आया था, और जैसे ही बाबा जी ने उस पर देर बाबा नीम करोली महराज ने उनको रोका था, तो आप समझ ये अपने भक्तों की रख्षा के लिए बाबा नीम करोली महराज ने कैसे कैसे चमतकार दिखाए, भारत आये और विश्व पर सिद्ध कैंची धाम के दर्शन करने गई यहां से जुकरबर्ग की किसमा तलग गई जुकरबर्ग वापस अमेरिका गए और उनने फेस्बुक को आगे बढ़ाया कहने की बात नहीं कि आज बाबा के आसिरवाद से फेस्बुक दुनिया की सबसे बड़ी सोसल नेटर्किंग साइट्स में से एक है संत हिर्दे नवनीत समाना कर उपकार जगत के नाना बाबा नीम करोली महराज को हनुमान जी का अवतार बताया जाता है वो हनुमान जी के परम भक्त थे कहा तो यहां तक जाता है कि तुलसीदाज जी के बाद हनुमान जी ने अगर किसी को दर्शन दिये तो वो बाबा नीम करोली महराज थे यही कारण था कि उनके चमतकारों में इतनी शक्ती थी कि वो अपने भक्तों को हर बार मुश्किलों से बचा लेते तो यह थी बाबा नीम करोली महराज के चमतकारिक जीवन पर हमारी खास पेशकस चमतकारी बाबा नीम करोली महराज देभुवी डायलोग में खास ख़बरों का सलसला लगातार जारी